कि नमस्कार आप देख रहें एनस मेटिया गुरूप में इसकरेंजन उद्धोग वेपार की खास खबरों के साथ दोस्तो अभी मैं नया वजार में नहीं हूँ लेसिन एक नया वजार की खबर के साथ हूँ अभी पता चला है कि जो दिली ग्रेन मर्चंट एसोसियेशन के पदादिकारियों का तिरवार्सिक चुनाओ 24 अगस्त को होने वाला उसमें एक बहुत बड़ा फिर बदल हुआ है जो महामंत्री पद के कंटेस्टेंस है उमिद्भार थे संजे सिंगल जी और सचिन सर्मा सचिन सर्मा ने अपना नाम वापस ले लिया है और संजे सिंगल जी निर्विरोध महामंत्री पुना चुन करके आ जाएंगे दोस्तो इस खबर से पूरे नया बजार में एक सोहर्थ की इस्तीती पैदा हो गई है लेकिन वही दूसरी तरफ कुछ लोग सचिन जिन से नराज भी है और कुछ वीडियो मेरे पास से नया बजार से आये हैं मुख चुनाव अधिकारी परदीर जिंदल जी और चुनाव कमिटी से भी मेरी बात हुई और चुनाव कमिटी और मुख चुनाव अधिकारी ने सचिन सर्मा को बधाई देते हुए कहा कि ये एक नया बजार में भाईचारे का नया मिसाल जो है पेस किया गया है सचिन जी के द्वारा लेटर में ये भी लिखा है सचिन सर्मा जी ने कि मैं किसी दबाव में आकर के नहीं बलकि भाई चारे को देखते हुए इस चुनाओं से मैंने अपने नाम को वापस लिया विड्रोव किया आईए देखिए इस रिपोर्ट को अगले सत्र में लेकर आगे बढ़के काम करता रहे तो हम इसका पूरा से लोग करेगे अगले सत्र में लेके हैं कि मामन देखर लेके हैं जिन्दाबाद वपारी एक्टा जिन्दाबाद हमारे पूरु मंत्री स्री सचिन सर्मा ने आज जो वपारी एक्टा का देख बहुत बड़ा त्याग किया और अपना रेजिनेशन देके संजिया सिंगन जी को मामन द्री बनाया इसके लिए मैं सचिन सर्मा का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं तो धन्यवाद करता हूं जो इतना सेक्रिफाइस किया मेरे लिए बलिदान किया और मैं हमेशा सचिन भाई को अपने साथ रखूंगा आगे भी इतन्यवाड़े समय में और जो भी मदब साथ जो भी काम होगा मैं साथ मिल्चुन के साम जड़ेगा नमस्कार वैपारी भाईयों मैं सचिन शर्मा अपने बड़े भाई संजे सिंगल जी जिनके साथ मैंने साथ साल सीखा है असोशेशन को काम उनके प्यार में लव में अफेक्शन में अपना जो इंडिशे रफा में वापत लेता हूं और पुरी में करता हूं संजे जी झाल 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 झाल